Hi everyone, this is Pawan Sharma. बात करेंगे market analysis for thirtieth of December. कल हमारा लास्ट ट्रेडिंग डे रहेगा 2022 का। इस साल में काफी सारी उथल पुथल हुई, मार्केट में कंप्लीटली वॉलेटिलिटी रही, लेकिन जिसने एंटर किया था 2022 के स्टार्टिंग में लिए उसके लिए पूरा साल बेकार रहा। जिसने बाद में जब डिप के बाद में जब हमने री एंटर करना शुरू किया था, बीच में हमने कहा था बाय ऑन डिप कीजिएगा, वहां से हमें काफी अच्छे प्रॉफिट मिले। वापस से एक और छोटा सा डिप, एक छोटी सी करेक्शन हमें चाहिए, उसके बाद में फ्रेश इनफ्लो आएगा और फिर अगर आपको मैं कहूं तो एक डिकेड पांच छह साल का बुल रन आपको जरूर देखने को मिलेगा। तो अगर आपके पास कैश है तो अभी उसको इधर उधर मत फंसाइएगा, उसको संभाल के रखिए। इस टाइम मार्केट में एंटर करने का सही टाइम नहीं है, नीचे आके एंटर कीजिएगा। अगर आप मेरी तरह ट्रेडर हैं तो फिर तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। ट्रेडिंग में तो क्या होता है कि आपने एक पोजीशन लिया, जब आपका प्रॉफिट आ जाता है उसको निकाल दीजिएगा। कल की मार्केट कल के बारे में सोचेंगे, और लंबी अगर आप सोचते हैं जिसको इन्वेस्टमेंट कहते हैं उसके लिए अभी टाइम नहीं है। तो ट्रेडिंग के लिए बहुत बेहतरीन टाइम है, because market जब बड़ी बड़ी मूव करती है ना तो काफी अच्छी मूवमेंट हमें एज अ ट्रेडर मिलती है। जब मार्केट रेंज बाउंड ही हो जाएगी तो फायदा क्या रहेगा। आज भी हमने सोचा था कि प्रॉफिट बुकिंग आएगी, प्रॉफिट बुकिंग आई, मार्केट मॉर्निंग में गैप डाउन ओपन हुआ, एक सबको जितने भी हमारे ट्रेड्स थे सब में हमारे प्रॉफिट आया, बुक किया, आगे बढ़े। कल अब वापस से फ्रेश एंट्रीज लेंगे, फ्रेश स्ट्रैटेजीज, फ्रेश ट्रेड्स बनाएंगे। तो यही ट्रेडिंग होती है। आपको बड़ा आउटलुक लेके चलने की कोई जरूरत नहीं है अगर आप ट्रेडर हैं तो। ट्रेडर में छोटा आउटलुक ही आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगा। अब यहां पर अगर आप देखेंगे this current ये जो हमारा रिट्रेसमेंट लेवल है, इस रिट्रेसमेंट लेवल के अगर आप बेसिस पे चेक करते हैं तो ये रिट्रेसमेंट लेवल के ऊपर तीन दिन से लगातार निफ्टी ट्रेड कर रहा है। ये एक बहुत अच्छी बात होती है अगर निफ्टी को तीन दिन से अगर आप देखेंगे और तीन दिन से अगर निफ्टी ट्रेड करे एक उस पर और दो दिन और रुक जाएगा तो याद रखिएगा वीकली जो हमारा चार्ट होता है, अगर मैं इसको वन वीक के टाइम फ्रेम पे दिखाऊं तो आपको कुछ ऐसा नजर आएगा। And this looks like a bullish candle, देखेंगे आप, this looks like a bullish candle. अब हमारे लिए इस टाइम पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि हमारे पास में सपोर्ट रेसिस्टेंस कहां है। तीन दिन से अगर हम बात करें, ये तीनों दिन, ये ये तीन दिन, तीनों दिन से सिर्फ शॉर्ट कवरिंग हो रही थी, नथिंग एल्स, शॉर्ट कवरिंग, कुछ भी नहीं, सिर्फ शॉर्ट कवरिंग चल रही थी, कोई नया बिल्डअप नहीं। आज जो हम देख रहे हैं यहां पे लास्ट कैंडल में, यहां पर हमें लॉन्ग बिल्डअप होता हुआ नजर आया। जो बाकी जब हमारा प्रॉफिट बुकिंग हो गया था, उसके बाद जब मार्केट ने राइज किया, मार्केट में सपोर्ट 18150 का था और उसने उसको रिस्पेक्ट किया, 18100 का था और मेजर सपोर्ट मैंने आपसे कल भी कहा था कि 42500 बैंक निफ्टी में और 18000 निफ्टी के अंदर काफी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। तो ये सारे के सारे सपोर्ट को दोनों इंडिसेस ने काफी अच्छे से रिस्पेक्ट किया। इनफैक्ट आज अगर आप देखेंगे, मैं आपको एक चीज दिखाता हूं, आपको यहाँ पे एक थोड़ा सा हैरानी होगा। अगर आपको मैं सारे एफ एन ओ स्टॉक दिखाता हूं, यहाँ पर ये मैंने लिस्ट बना के रखा हुआ है, तो देखिएगा सिर्फ और सिर्फ ये हमारे पास में है, what is this, this is Indiabulls Housing Finance, Pfizer, Federal Bank, Ujjivan, Eicher and Bharti Airtel और आरबीएल बैंक। ये 2% के आसपास रहे हैं, वरना पूरा मार्केट अगर देखेंगे फ्लैट ट्रेड कर रहा था या नेगेटिव में था। सिर्फ मैक्सिमम जो बाइंग हुई है वो इंडिसेस में ही बाइंग हुई है। हमारे पास में आज स्टॉक स्पेसिफिक मूवमेंट ज्यादा नहीं थी, स्पेसिफिक थी, दो चार स्टॉक में रिकवरी आई थी, लेकिन अगर आप ओवरऑल बात करते हैं तो ओवरऑल में हमारे पास में सिर्फ और सिर्फ इंडेक्स के अंदर ज्यादा हमने बाइंग देखने को मिला। और वो ऐसा लग रहा था कि मैं आपको बताता हूं क्या होता है। देखिए, कल रात को एसजीएक्स निफ्टी, सॉरी, कल रात को एसजीएक्स निफ्टी आ, ये ट्रेड करा था पॉजिटिव 100 में लगातार। सबको लगा आज तो मार्केट बुलिश रहेगा। बहुत सारे ट्रेडर ने मॉर्निंग में, मैंने अभी डेटा चेक नहीं किया था, आने के बाद चेक किया था, I came at around 3:15, I was out. और जब मैंने देखा तो मॉर्निंग में ये लग रहा था कि डेटा मॉर्निंग से ही बिल्ड होना शुरू हो गया था। लोगों को पता था कि बहुत सारे ट्रेडर्स ने कॉल बाय किया हुआ है और कॉल सेल किया हुआ है। कॉल सेल का मतलब है मार्केट ऊपर नहीं जाएगी, और ट्रेडर ने वही किया, सबके जितने भी सेल थे सबको उड़ा दिया और सबका स्टॉप लॉस हमारा हिट हो गया। और मार्केट जो ओपन हुआ था आई थिंक 85 पॉइंट नेगेटिव में होता था, 100 पॉइंट के आसपास का फॉल आया था। उसके बाद रिकवरी कितनी आई, 68 पॉइंट की, तो 100, 100 का रिकवरी प्लस 68 पॉजिटिव में, तो 168 पॉइंट का राइज हुआ है। And that is just because maximum trader आज बियरिश मूड के साथ में बैठे हुए थे। गाइस, मार्केट में कोई भी ट्रेड ले, कुछ भी आपको करना है, एक बार मॉर्निंग में एज अ ट्रेडर आपकी जिम्मेदारी है कि मार्केट का डेटा और मार्केट के सेंटिमेंट दोनों को आपको वॉच करना है, और ट्रेंड उसके साथ में अगर चल रहा है तो डेफिनेटली अच्छा ट्रेड है, और अगर ट्रेंड उस डेटा और सेंटिमेंट के साथ में नहीं चल रहा है तो मार्केट वॉलेटाइल रहेगी और इंडिसिसिव रहेगी। उसी के लिए हम पहले एनालिसिस करके रखते हैं और पहले ही सारा डेटा को चर्न करके सामने रखते हैं, तो सो that आगे की मूवमेंट हमारे लिए आसान हो जाए। अब अगर कल की बात करें यहाँ पर, कल अगर आप नोटिस करेंगे, कल हमारे पास में यहाँ पर अगर आज का हाई देखेंगे, so today's high is 18230। इस टाइम पे जो मैक्सिमम रेसिस्टेंस है वो 18200 का है। तो करंट क्लोजिंग से हमारा जो करंट रेसिस्टेंस है वो काफी क्लोज है। क्लोजिंग हमारी 190 के आसपास है और देखिए यहाँ पे ये रेसिस्टेंस हमारे लिए पहले भी रेसिस्टेंस था और ये जो रेंज बनी है ये, ये रेंज है हमारे पास में 220 से लेके 250 का जो रेंज रहेगा उसके बीच में हमारे पास में रेसिस्टेंस आएगा। और अगर वो लेवल निफ्टी ने कल अपने आप को होल्ड कर लिया उस लेवल पे तो अगला राइज आपको मिलेगा टारगेट फॉर 18400 का। तो हमें क्या करना है, एग्जैक्ट मैं नहीं दे पा रहा हूं, बट हम 230 का रेंज लेके चलते हैं, somewhere close to in between. तो इस लेवल के ऊपर, क्योंकि 10 पॉइंट नीचे 10 पॉइंट ऊपर हो सकता है, इसके ऊपर जाने के बाद में आप करेंगे बाय। और टारगेट हम क्या रखेंगे, ये वाला रखेंगे, क्योंकि यही हमारा रिट्रेसमेंट, क्योंकि यहां से बाउंस बैक हुआ है तो जितना बाउंस बैक होता है उतना ही आपको रिट्रेसमेंट मिलेगा। तो यहां से गिरा था तो यहां पे आएगा। अब अगला जो प्रॉफिट बुकिंग आएगा उसके ऊपर 18400 तक होल्ड कर गया तो रन बनेगा, नहीं तो यहीं से प्रॉफिट बुकिंग शुरू हो जाएगा। इंट्राडे में फिर हम इसके ऊपर बाय करेंगे और नीचे की तरफ आपके पास में इस टाइम पे 18150 का काफी अच्छा सपोर्ट है, तो ये सपोर्ट हमारे लिए काम करेगा और यहां पर हम कर पाएंगे कंफर्टेबली सेल। तो गाइज ये रहेंगे निफ्टी के अंदर फॉर टुमारो। फ्रेंड्स अगर अभी तक आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो में अभी नीचे जाइएगा, सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कीजिएगा और फिर वीडियो में आगे बढ़िएगा। दो तीन महीने से हमने कोई ट्रेनिंग नहीं ले रहे थे, तो हम नाइन्थ ऑफ जनवरी से फिर से शुरू कर रहे हैं इंट्राडे वाला बैच, इंट्राडे स्विंग ट्रेडिंग के लिए। वहां पे निफ्टी, बैंक निफ्टी सबके बारे में डिस्कस करते हैं। अगर आप हमें ज्वाइन करना चाहते हैं तो व्हाट्सएप पे आप हमें कॉल या व्हाट्सएप करके हमारी टीम से पूछ सकते हैं। और जिन फ्रेंड्स ने हमारा ऐप वाला प्रोग्राम परचेज किया था इंट्राडे वाला, अगर वो फर्दर लर्निंग चाहते हैं तो वो इस प्रोग्राम को डिफरेंस पे करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। जल्दी ही हमारा ऑप्शन वाला, आपकी काफी डिमांड आ रही है तो ऑप्शन वाला कोर्स भी हम वहीं पर लॉन्च करेंगे, तो आप वहां भी इसको ज्वाइन कर सकते हैं। बात करें बैंक निफ्टी के बारे में, अगर आज आपने जैसे हम वो दिखा रहे थे एफएनओ का डेटा, वहां पे चेक किया होगा तो पीएसयू मेटल्स और स्पेसिफिकली बैंक्स, उन्हीं के अंदर काफी सारी आज बाइंग आई है। और मैं ज्यादा कहूं तो निफ्टी बैंक निफ्टी में ही हमने बाइंग देखी है। अब यहां से अगर आप चेक करेंगे तो वो जो लेवल था हमारे पास में, ये क्लोज तो हो ही गया 43,000 का, 43,000 ये हमारे पास रेसिस्टेंस था, कल भी था, कल हमने इसको वापस से स्क्वायर ऑफ कर दिया जो भी हमारी पोजीशन थी। इसको ब्रेक करने के बाद में हमारा बना अच्छा सा बाय, लेकिन अब हमारे पास में ये जो करंट लेवल है ये बन गया है इमीडिएट सपोर्ट, ठीक है। और उसके ऊपर आपके पास में 350 का रेसिस्टेंस है और इसके बाद में टारगेट 500 है और फिर आपके पास 650 का सेकंड टारगेट है। तो हमें इसी लेवल के ऊपर जाने के बाद में करना है बाय। नीचे की तरफ 43,200 का इस टाइम पे डेटा सपोर्ट हमें देखने को मिल रहा है। ये अगर लेवल ब्रेक हो जाता है तो यहां पर बनता है आपके लिए एक अच्छा सेल। तो 43,200 को ब्रेक करने दीजिएगा या 43,350 को ब्रेक करने दीजिएगा। इमीडिएट एंटर नहीं करना है, आपको थोड़ी देर वहां वेट करना है, उसको ब्रेक होने का वेट करना है, थोड़ी देर वहां सस्टेन कर जाए। और वैसे मैं आपको बताऊं, साल का लास्ट डे कहीं ऐसा ना हो कि आपका मार्केट काफी रेंज बाउंड रह जाए और पूरा दिन एक ही रेंज में ट्रेड करता रहे, बिकॉज आज जिस जिसने कमाना था एक्सपायरी से कमा चुके हैं। अब शायद फ्रेश इनफ्लो हमें मे बी मंडे को ही देखने को मिले, इसीलिए जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करनी है। Maybe a lazy day tomorrow, तो उसके लिए आपको तैयार रहना है। And this level will for Bank Nifty. Stock selection में हमारा पहला पिक रहेगा ABFRL। ABFRL में देखिएगा ये छोटा सा हर्डल है एंड दैट इज 290। ये हर्डल अगर क्रॉस हो जाता है और काफी दिन से इसको ब्रेक करने की भी कोशिश किया जा रहा है, अगर देखेंगे 1 2 3 4 5, पांचों कैंडल एक स्पेसिफिक रेंज में ट्रेड हो रहे हैं और इस ट्रेड के बाद में एक अच्छा सा, अगर आप देखेंगे ना, लगातार वॉल्यूम डिप हो रही थी और आज ब्लास्ट किया है, एक अच्छी मूव दिया है, तो इसको कहते हैं ब्रेकआउट पैटर्न। तो अगर ये सक्सेसफुल हो जाता है और ये लेवल अचीव हो जाता है, इसके ऊपर होल्ड कर लेता है, तो अच्छा बाय बनेगा। वापस नीचे गिरेगा तो 286 के नीचे आपका सेल बनेगा इन ABFRL। उसके बाद में हमारे पास में है अपोलो टायर। अपोलो टायर देखिएगा, यहां से एक अटेम्प्ट किया, हाई बनाया, वापस नीचे गिरा और वापस से अटेम्प्ट कर रहा है। तो अब ये जो लास्ट लेवल है ये फिर से हमारे लिए अटेम्प्ट करेगा। आज की क्लोजिंग क्या है 326.50 की, ये हर्डल आ रहा है आपके पास में 330 का। तो अगर हम कहें 330 के ऊपर जाने के बाद में अगर बाय करते हैं और यहाँ पे इसको थोड़ा सा वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रही है, बहुत ज्यादा नहीं बट हाँ कर रही है, तो यहाँ पे आपका बढ़ेगा बाय। और नीचे की तरफ मैं कहता हूं आपसे 324 को ब्रेक होने के बाद में आप अपोलो टायर में सेल भी कर सकते हैं। तो ये रीजन रहेगा that this is getting ready for a breakout in tomorrow move. ऐसा पॉसिबल है कि आपका मार्केट रेंज बाउंड रहे तो उसको नेक्स्ट डे के लिए भी रख लीजिएगा। हम आपको नई ट्रेड तो देंगे ही, लेकिन आप इसको अपने वॉच लिस्ट में बना के रखिएगा। उसके बाद है मेरे पास में इंडिया सीमेंट। इंडिया सीमेंट में देखिएगा यहां से एक बड़ा फॉल आया, उसके बाद में रिटर्न, ये देखिए पूरा पूरा जो है रिकवर कर लिया और वापस आके यहाँ होल्ड किया। और 221 का जो लेवल है ये वैसे हर्डल के ब्रेक करने के बाद का लेवल है, तो यहाँ पर बनेगा आपका बाय। और 218 अगर वापस से ब्रेक करता है तो वापस से आपको 210 के लेवल देखने को मिलेंगे इन इंडिया सीमेंट। उसके बाद है हमारे पास में that would be, uh, Canara bank. देखिए पहला attempt, second attempt, third attempt and once again a final attempt. और अब ये धीरे धीरे अगर ऐसा होगा तो 330 का जरूर टच करेगा। हम यहां पर 323 को बाय कर सकते हैं, 323 के ऊपर बाय कर सकते हैं। टारगेट हमारा रहेगा 330 का। वैसे भी पीएसयू बैंक शाइन कर रहे हैं और अगर ये किसी वजह से रुकता है तो यहां पर आप क्या कीजिएगा, 318 के नीचे जाने के बाद में आप यहां पर सेल कर सकते हैं। कंफर्टेबल सेल रहेगा, ज्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगा। और मॉर्निंग में मैं आपको डेफिनेटली सपोर्ट करूंगा थ्रू माय टेलीग्राम। कल मेरे पास, आ, आज का काम था, tomorrow I will be at home, so I will be there to support you. और गाइस जाने से पहले हमें लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, until then take care, bye bye.